हेलो एवरीवन, तो आज मैं आप लोगों को ना SSC CGL का post preference के बारे में बताने वाला हूँ कि आपको post preference कैसे भरना चाहिए। जैसे कि आपका अगर प्री एग्जाम हो जाएगा, उसके बाद मेंस आएगा, तो आपको post preference आपको fill करना पड़ेगा कि कौन सा पोस्ट मुझे डालना है उसके अकॉर्डिंग, ठीक है। Post preference आप देख सकते हो, जो cgl 2021 का है ना, वो post preference का फॉर्म दे दिया गया है, जिनका भी प्री एग्जाम हो गया, मेंस एग्जाम हो गया, उसके बाद preference भरना है, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन, वेरिफिकेशन के टाइम पे इसको fill करके लेके जाना होता है, और आप जो भरोगे उसी के अकॉर्डिंग आपको पोस्ट मिलता है। तो आज मैं बताने वाला हूं आपको कौन सा पोस्ट भरना है जिससे कि आपका डिजायर्ड पोस्ट आपको मिल जाए, ठीक है। और ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है, अगर आपने गलती से गलत पोस्ट पो-, को चूज कर लिया, आपका रैंक अच्छा है, फिर भी आपको ऐसी पोस्ट मिल जाएगी जो कि आप डिजायरेबल नहीं थे, आपको खराब पोस्ट मिल गई आपके रैंक के हिसाब से, ठीक है। ऐसा हो सकता है आप टॉप 100 में हो, लेकिन आपने ऐसी पोस्ट पूछ, चूज कर लिया, पहले अकाउंटेंट डाल दिया, ऑडिटर डाल दिया, तो आपको वही मिल जाएगा। तो मैं सब चीज़ के बारे में बताने वाला हूँ। ये वीडियो लंबा जा सकता है क्योंकि मैं डिटेल में बताने वाला हूँ, और ये सबके लिए वीडियो इंपॉर्टेंट है क्योंकि पोस्ट के बारे में जाना जरूरी है। मैं बताऊंगा पोस्ट कितना है, अप्रॉक्स salary अभी कितना होगा, और उसके साथ साथ इसका Job location कहाँ पे होगा, ये सब सारी चीज़ें मैं इसमें बताने वाला हूँ, ठीक है। तो ये वीडियो आप एक बार देख लो, थोड़ा लंबा होगा वीडियो, बट आपको क्लैरिटी हो जाएगी कि मुझे कौन सा पोस्ट ऑप्ट करना चाहिए preference के टाइम पे, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले मैं अपने आप के बारे में बता दूं, मेरा नाम गोल्डन कुमार है और मैं अभी, अभी असिस्टेंट सेक्शन ऑफिसर के पोस्ट पे कार्यरत हूं, ASO CSS हूं मैं, ठीक है। अब मैं आपको बताने वाला हूं, मैंने भी ये post preference भरा है तो मुझे आइडिया है, और बहुत लोगों से बातें किया है तो मुझे आइडिया है इसके बारे में। तो देखो, सबसे पहले ध्यान देने वाली बात तो ये है कि आपको पोस्ट ऐसा भरना है जो आपको डिजायर्ड हो, ऐसा नहीं भरना है जिसमें सबसे ज्यादा salary हो, ऐसा भरना है जिससे कि आपको सही जगह मिले। किसी का होगा ऐसा कि मुझे दिल्ली मिले, किसी को ऐसा होगा कि मुझे चेन्नई मिले, कुछ किसी का ऐसा हो मुझे होम टाउन मिले, तो उसके अकॉर्डिंग भरना है। Salary तो देखो बाद में आपको salary उतना ज़्यादा इफेक्ट नहीं पड़ेगा, 2 साल के बाद आपको लगेगा कि मेरा पोस्ट वो होना चाहिए था, salary थोड़ा कम है लेकिन हम मुझे होम टाउन तो मिला अपना, तो वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो उसके हिसाब से मैं बताता हूँ, मैं शुरुआत से एक एक पोस्ट के बारे में बता देता बताते जाता हूँ, आपको उसके अकॉर्डिंग fill करना, ठीक है। सबसे पहले दो पोस्ट जो है ए जीरो वन और A zero two, assistant audit officer और असिस्टेंट अकाउंट ऑफिसर, ये दोनों जो पोस्ट है ना, ये 4800 ग्रेड पे का पोस्ट है और गैजेटेड पोस्ट है, ठीक है। ये भी 4800 ग्रेड पे का है। और इसमें जो पोस्टिंग होती है ना, आपको ऑल इंडिया पोस्टिंग होती है, आपके रैंक के हिसाब से आपको मिलेगा, और इसमें ऑडिट का काम होता है। तो जिसने भी डबल ए ओ का पेपर दिया है ये पोस्ट ऑप्ट कर सकते हो। सबसे ज्यादा जो SSC CGL में salary होती है इसी में होती है, ओके। तो ये जो assistant section officer, assistant audit officer और असिस्टेंट अकाउंट ऑफिसर, ऑडिट करने का काम होता है।
और सीएजी ऑफिस में होता है आपका, जितने भी स्टेट है, स्टेट का कैपिटल में होता है मैक्सिमम, और आपको ऑडिट पे जाना होता है पूरा स्टेट में। मान लो तुमको झारखंड जैसे स्टेट में मिला तो झारखंड में जितने भी है अलग अलग डिपार्टमेंट में जाके आपको वहाँ पे ऑडिट करना पड़ता है, ठीक है। तो इसमें ट्रैवलिंग काफ़ी होता है, ऑडिट में जाओगे तो दस दिन पंद्रह दिन अपने ऑफिस से दूर रहोगे, ऑडिट में दूसरे दूसरे सिटी में जा करके ऑडिट करोगे। और ऑल इंडिया पोस्टिंग आपके रैंक के हिसाब से। तीन तरह के पोस्ट होते हैं आपको, चार तरह के हैं। एक अड़तालीस सौ ग्रेड पे का होता है SSC CGL में, एक छियालीस सौ ग्रेड पे का होता है, एक बयालीस सौ ग्रेड पे का होता है, एक अट्ठाईस सौ ग्रेड पे का होता है, और एक होता है चौबीस सौ ग्रेड पे का, ठीक है। अड़तालीस सौ सबसे ज्यादा सैलरी, उसके बाद इसका, फिर इसका, फिर इसका। तो अड़तालीस वाले, अड़तालीस वाले दो ही हैं। अब मैं छियालीस सौ में जाता हूँ, ठीक है। अब छियालीस सौ में क्या है, असिस्टेंट, सबसे पहले असिस्टेंट सेक्शन ऑफिसर डीओपीटी में, मतलब सीएसएस में, इसमें बहुत सारे मिनिस्ट्रीज होती है इसके अंडर, छियालीस सौ ग्रेड पे का है। इसमें जो सैलरी होगी आपको लगभग इन हैंड सैलरी अस्सी के प्लस मिलेगा, अस्सी हजार से प्लस। इसमें इन हैंड सैलरी बहत्तर प्लस मिलेगा आपको, बहत्तर से पचहत्तर मिलेगा। और इसमें जो मिनिस्ट्रीज होती हैं, आपका जो पोस्टिंग होता है, पहले पोस्टिंग बताता हूँ। इसमें पोस्टिंग होती है दिल्ली होती है, परमानेंट दिल्ली पोस्टिंग होगा, ठीक है। इसमें दिल्ली पोस्टिंग परमानेंटली और कहीं ट्रांसफर नहीं है, दिल्ली में ही। और इसमें बहुत सारी मिनिस्ट्रीज आती हैं, health ministry, finance ministry, home ministries, defence ministries, तीस तीस बत्तीस मिनिस्ट्रीज इसके अंदर आती है सीएसएस के अंदर। जितने भी मेन मेन मिनिस्ट्रीज हैं इसी के अंदर आता है डीओपीटी। तो ये दिल्ली वाला है, तो जिसको दिल्ली ऑप्ट करना है ये चूज कर सकते हो, लेकिन मैं अभी और बताऊंगा, वो सब चीज देख लो। उसके बाद assistant section officer IB, IB की जो पोस्टिंग होती है ये भी दिल्ली में होती है, लेकिन इसमें कभी-कभी आपको हार्ड पोस्टिंग मिलती है, ऐसे लोकेशन पे मिलती है, जाना पड़ता है आपको, ठीक है, दूसरे स्टेट में जाना पड़ता है, वहाँ पे इंटेलिजेंस का काम होता है। और ये इसमें काफ़ी आपको हाइड रख, रखना पड़ता है। इसमें भी छियालीस सौ ग्रेड पे का जॉब है, लेकिन इसमें सैलरी आपको अस्सी इसमें भी मिलता है, अस्सी प्लस। क्यों मिलता है? इसमें एक सिक्योरिटी अलाउंस मिलता है, क्योंकि ये सिक्योरिटी पर्पस वाले चीज़ें हैं, वैसा पोस्ट है थोड़ा सिक्योरिटी वाला, इसलिए इसमें सिक्योरिटी अस्सी प्लस आपको सैलरी मिलेगी इंटेलिजेंस ब्यूरो में। उसके बाद चलते हैं पांचवा नंबर पे, ministry of railway. Ministry of railway में ASO, ये भी अच्छा पोस्ट है। इसमें रेलवे में डिपार्टमेंट मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे में आपको ASO का पोस्ट मिलेगा। जैसा ASO इसमें है इसी टाइप का नोटिंग एंड ड्राफ्टिंग का काम होता है। इसमें दिल्ली परमानेंट आपकी पोस्टिंग होती है। इसमें दिल्ली मैक्सिमम टाइम होता है इंटेलिजेंस ब्यूरो में, प्लस आपको दूसरे सिटी में भी जाना पड़ सकता है, हार्ड पोस्टिंग होती है।
तो रेलवे में भी लेकिन प्रमोशन थोड़ा सा रेलवे स्लो है एज कंपेयर टू सीएसएस, ठीक है, क्योंकि एक ही मिनिस्ट्री है, वैकेंसी कम क्रिएट होती है ऊपर में, ऊपर में जब प्रमोशन है तो प्रमोशन वाले वैकेंसी कम क्रिएट होने की वजह से इसमें इस इसमें थोड़ा सा कम प्रमोशन होता है एज कंपेयर टू सीएसएस। अब जो सबसे ज्यादा डिमांडिंग पोस्ट है वो S ministry of external affairs में ASO, ठीक है, ASO, इसमें फॉरेन पोस्टिंग आपको होती है, दिल्ली तो होती है पोस्टिंग प्लस फॉरेन पोस्टिंग होती है। इसमें फॉरेन में जब जाते हो तो वहां पे सैलरी आपको लगभग चार लाख पर मंथ होता है, और यहाँ पे वही होता है बहत्तर से पचहत्तर जब दिल्ली में पोस्टिंग होती है। पहला दो साल आपको दिल्ली में होता है, उसके बाद आपको विदेश जाने का चांस मिलता है, और मैक्सिमम टॉपर्स इसी को चूज करते हैं, ठीक है। तो अगर आपको दिल्ली जाने का मन है, बाहर अच्छा खासा पैसा कमाने का मन है, फॉरेन पोस्टिंग लेकर एक दो साल में एक आध करोड़ रुपए कमाना है, तो आप इस वाले पोस्ट को ले सकते हो। सबसे टॉपर जो होते हैं इसी को ऑप्ट करते हैं। उसके बाद चलते हैं असिस्टेंट सेक्शन ऑफिसर AFHQ में। ये जो है दिल्ली में इसकी पोस्टिंग होती है परमानेंट, ठीक है, दिल्ली परमानेंट पोस्टिंग है, और इसमें आपको कैंटीन कार्ड का फैसिलिटी मिलता है, और इसमें नाइन, नाइन टू फाइव का जॉब है ये। इसमें आपको लेट सिटिंग बहुत कम मिलेगी A F H ministry of defence वाले में जो एफ एच क्यू में है, पाँच साढ़े पाँच बजे तक पूरा ऑफिस क्लोज होती है। और इसमें है कि आपको स्मार्टफोन अलाउड नहीं होता, ये देखना। आपको कैंटीन कार्ड लेकिन मिलता है, वहां से आप परचेज कर सकते हो कम सामान में चीजें। और आपका जो कार्ड मिलता है डिफेंस मिनिस्ट्री का, उससे पॉल टैक्स ये सब, टोल पे टैक्स ये सब नहीं लगता है। दिल्ली में इसकी पोस्टिंग है। उसके बाद assistant section officer election commission Delhi में पोस्टिंग है, परमानेंट दिल्ली पोस्टिंग है, और अच्छा है। इसमें promotion as compare to CSS और ये सब के कंपेरिजन में अच्छा है। इसमें जल्दी तुम ASO से एसओ बन जाओगे, फिर यूएस बन जाओगे, फिर डिप्टी सेक्रेटरी, अच्छे पोस्ट पे जा सकते हो बहुत जल्दी जल्दी इलेक्शन कमीशन में। उसके बाद narcotic national information informatics centre, इसका भी पोस्टिंग दिल्ली में ही है और इसी टाइप का है, ठीक है। इतना ही सैलरी है आपका जितना बहत्तर प्लस है। सब लोग जितना भी असिस्टेंट सेक्शन ऑफिसर का दिल्ली में पोस्टिंग है ना, सबका बहत्तर इन हैंड सैलरी स्टार्टिंग में है। उसके बाद ministry of electronics and information technology, ये भी दिल्ली में ही आपको पोस्टिंग है, परमानेंट पोस्टिंग। उसके बाद सेंट्रल एडमिनिस्ट्रेटिव ट्रिब्यूनल, ये भी दिल्ली, और सीवीसी, ये भी दिल्ली पोस्टिंग, लगभग सब लोग सेम। ये सभी छियालीस सौ ग्रेड पे वाले पोस्ट है। यहाँ से जो है असिस्टेंट सेक्शन ऑफिसर यहाँ से लेकर यहाँ छियालीस सौ ग्रेड पे दिल्ली सबकी पोस्टिंग होती है, एक्सटर्नल अफेयर्स को छोड़ करके, जिसमें फॉरेन पोस्टिंग में आपको जाने का चांस मिलता है, लेकिन वो भी आपके मन पे है, आप जाना चाहोगे तभी होगा, ऐसे नहीं। अब हम छियालीस सौ और ये सब है बयालीस सौ असिस्टेंट वाले, हम पहले छियालीस सौ और चले जाते हैं। <clears throat> तो आप लोगों को अगर preference भरना है जिसको दिल्ली चाहिए होगा तो आप ये सब वाले पोस्ट ऑप्ट कर सकते हो, असिस्टेंट सेक्शन ऑफिसर वाले पोस्ट। अब चलते हैं बाकी के post. Income tax inspector, income tax inspector जो है आपको ऑल इंडिया पोस्टिंग होती है, जोन वाइज होता है। तो दिल्ली जोन भी है, आपको रांची जोन है, आपको चंडीगढ़ जोन, अलग अलग जोन, महाराष्ट्र जोन है, अलग अलग जोन होते हैं वहां पे पोस्टिंग मिलती है। और उसी जोन में आपको जिंदगी भर रहना पड़ता है। आपको जो जोन मिल गया, चेन्नई मिल गया तो आपको चेन्नई में ही लाइफ टाइम रहना पड़ेगा, ट्रांसफर नहीं है, एक जोन से दूसरे जोन में ट्रांसफर नहीं है। ओके, तो आपको ये बात ध्यान रखना है। अगर आपका रैंक अच्छा आ गया तब तो आपको दिल्ली जोन मिल गया तो दिल्ली में ही आसपास में ट्रांसफर होगा, लेकिन आपका रैंक नहीं अच्छा तो चेन्नई आपको मिल सकता है। तो ये ध्यान रखने वाली बात है। ये भी छियालीस सौ ग्रेड पे वाली जॉब है, इसमें भी जो सैलरी आपको मिलेगी, दिल्ली में रहोगे तो आपको बहत्तर प्लस मिलेगा आपको इन हैंड सैलरी, ठीक है। लेकिन और डिपेंड करता है सिटी पे भी, एक्स वाई जेड सिटी होती है, उसमें आपको वहाँ पे एच आर ए और डी ए कम मिलता है। तो ये सैलरी एक सिटी के हिसाब से मैं बता रहा हूँ, एक्स वाई जेड तीन कैटेगरी की सिटी होती है। किसी को भी कुछ भी डाउट मन में आए तो कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो। ये वीडियो लंबा होगा लेकिन इंटरेस्टिंग। उसके बाद inspector, excise inspector, excise inspector का भी इसी टाइप में जोन होता है अलग अलग, और इसमें भी ऑल इंडिया पोस्टिंग होती है। आपको वर्दी इसमें मिलता है, लेकिन वर्दी आपको हमेशा नहीं पहनना होता है। आपको जोन मिलेगा, जो जोन मिल जाएगा वहीं पे आपको लाइफ टाइम रहना पड़ेगा। ये भी छियालीस सौ ग्रेड पे वाली जॉब है। उसके बाद इंस्पेक्टर प्रिवेंटिव ऑफिसर, इसमें व्हाइट वर्दी आपको मिलती है प्रिवेंटिव ऑफिसर में, और आपको शिप वगैरह पे होता है मैक्सिमम चीजें, जो आपको कोस्टल एरियाज में वहां पे आपका इसका इसमें पोस्टिंग होती है ज्यादा प्रिवेंटिव ऑफिसर में, या फिर एयरपोर्ट वगैरह पे होती है, जो दूसरे जगह से इंपोर्ट होती है ना चीजें, दूसरे सिटी दूसरे कंट्री से, वो सब आपको चेक करना होता है। उसके बाद है इंस्पेक्टर एग्जामिनर। एग्जामिनर में भी आपको कोस्टल एरियाज में मुंबई, चेन्नई जैसे कोलकाता वगैरह टाइप में एरिया में आपको मिलता है एग्जामिनर। ये भी एक अच्छी पोस्ट है एग्जामिनर वाली पोस्ट। काफी पहले तो बहुत ज्यादा लोग इसको प्रीफर करते थे, टॉप पे लोग इसको ऑप्ट करते थे एग्जामिनर को, लेकिन अभी थोड़ा सा क्रेज कम किया है। लेकिन ये भी छियालीस सौ ग्रेड पे वाली पोस्ट है। असिस्टेंट इन्फॉर्मेंट अच्छा enforcement officer, sorry directorate of enforcement, ये भी इसमें ऑल इंडिया पोस्टिंग है। ये सब सारी पोस्ट जो है ऑल इंडिया है, देख लेना। ये भी ऑल इंडिया पोस्ट है, कहीं भी आपको पोस्टिंग मिल सकती है। इसमें वर्कलोड काफी ज्यादा है, इसमें आपको इधर उधर रेड कर लिए जाना पड़ता है, आपको अच्छे खासा फाइल्स हैंडल करना पड़ता है, तो इसमें वर्कलोड काफी ज्यादा होता है। तो अगर आपको इसको ऑप्ट करना है तो आपको ये देखना होगा कि आपको एकदम डेडिकेशन होना चाहिए काम करने में, नहीं तो कुछ दिन के बाद आप उसको छोड़ने का मन करेगा। काफी काम होता है, टाइम कोई फिक्स नहीं होता है, सात बजे आठ बजे रात तक भी आपको काम करना पड़ सकता है, ऐसा होता है इसमें। रिस्पॉन्सिबिलिटी वाली बहुत काम है ये।
उसके बाद है सब इंस्पेक्टर सीबीआई, सीबीआई ये बयालीस सौ ग्रेड पे की जॉब है, फोर्टी टू हंड्रेड सीबीआई है, CBI inspector, sub inspector CBI है, ठीक है। इसमें भी वर्कलोड काफी होता है और आपको ऑल इंडिया पोस्टिंग मिलेगी इसमें, तो इसको भी आपको ध्यान से ऑप्ट करना है। अब हम ऊपर चलते हैं असिस्टेंट। अब हम छियालीस सौ लगभग कर चुके हैं, लगभग सारे हो गए। ये जितने भी यहाँ पे हैं ये ऑल इंडिया पोस्टिंग है, आपको डिपेंड करता है कि वैकेंसी कितनी है और आपको कितना वहाँ पे आपका कितना रैंक हुआ उसके हिसाब से आपको मिलेगा। तो इसको आपको ध्यान से preference भरना है। अगर आपने बस ये इनकम टैक्स आपका इंस्पेक्टर सपना था, लेकिन आप नॉर्थ के हो और आपने चेन्नई आपको मिल गया इनकम टैक्स इंस्पेक्टर, तो आपको मन नहीं लगेगा। एक, एक साल के बाद, छह महीने के बाद आपको लगेगा कि मैं कहाँ पे फंस गया। तो ध्यान, ध्यान जरूर देना। अब आपका सपना हो जो भी हो, लेकिन ऐसी जगह पोस्ट, पोस्टिंग लेना जहाँ पे आपको मन लगे। नॉर्थ वाले को जनरली नॉर्थ में ही मन लगता है, साउथ में नहीं मन लगता, तो ये जरूर देखना, ठीक है। अभी आपको लग रहा हो कि मुझे कहीं भी मिल जाए, एकदम कहीं भी फेंक दे, अंडमान निकोबार में भी जॉब दे दे इनकम टैक्स इंस्पेक्टर को तो कर लूंगा, बट कुछ दिनों के बाद आपको रियलाइज होगा, इसलिए उसके हिसाब से आपको post preference देना। तो ये बाकी छियालीस सौ है। अब असिस्टेंट चलते हैं। ये जितने भी असिस्टेंट्स हैं ना, असिस्टेंट का जो पोस्ट है ये, ये सब बयालीस सौ ग्रेड पे वाले हैं और सभी का पोस्टिंग लगभग दिल्ली में ही है। असिस्टेंट जो है मिनिस्टर ऑफ टूरिज्म ब्यूरो जो भी है असिस्टेंट, तो आप ये सब दिल्ली में जिसको लेना है आप ये वाला भर सकते हो, forensic science services, ministry of home affairs में। तो आपका ये लगभग सारे ministry of textile, ministry of mines, Delhi में ही पोस्टिंग है बयालीस सौ ग्रेड पे की। ओके, अब चलते हैं नीचे। अब नीचे में चलते हैं, सब इंस्पेक्टर है, सब इंस्पेक्टर सीबीआई। ये तो सीबीआई के बारे में बता दिया। बहुत लोगों का ये ड्रीम होता है सीबीआई में मुझे जाना है, जिसका ड्रीम हो, लेकिन ये याद रखना है कि काम बहुत अच्छा खासा करना पड़ेगा यहाँ पे, ठीक है। वर्कलोड काफी अच्छा होता है, काफी फाइल आएगी मोटी मोटी, आपको हैंडल करना पड़ेगा आपको, लेकिन जुनून है तो सीबीआई आप ले लो। Inspector of post, inspector of post, ये पोस्ट उतनी, उतना रिकमेंडेड नहीं है, काफी इसमें डोर टू डोर स्टेप आपको जाना पड़ता है। समझो कि ये पब्लिक वर्क टाइप का है, आपको सब जगह जा करके आपको कुछ कुछ काम करना पड़ता है, तो ये पोस्ट अभी रिकमेंडेड आप लोगों के लिए नहीं होगा। सब इंस्पेक्टर एनआईए, ये वाला भी पोस्ट है आपका, बहुत ही रिस्पॉन्सिबिलिटी वाला काम है। एनआईए नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी है भाई, तो पावर तो आपको काफी ज्यादा होगा, लेकिन आपको अपना आइडेंटिटी को हाइड करके रखना पड़ेगा। आप सब जगह नहीं बता सकते कि मैं एनआईए में हूँ। बहुत सिक्योरिटी पर्पस, सिक्योरिटी वाले होते हैं और इसमें कोई फिक्स्ड टाइम नहीं होता है। अगले दिन आपका फ्लाइट का टिकट है, वहां पे जाना है आपको, वहां पे ट्रेनिंग में जाना है। और ऑल इंडिया ट्रेनिंग करवाते हैं, लद्दाख वगैरह इधर उधर बहुत जगह पे ट्रेनिंग इसका होती है, ठीक है। जहाँ पे टेररिस्ट एरिया होता है वो सब एरिया में आपको जाना होता है। तो ये थोड़ा सा रिस्क वाला जॉब है, लेकिन एडवेंचरस जॉब है, अच्छा जॉब है।
एनआईए वाला जो जॉब है, आप लोग सब लोग सुनते ही रहते हो पेपर में। ये भी बयालीस सौ ग्रेड पे का जॉब है, लेकिन ऑल इंडिया इसकी पोस्टिंग कहीं भी हो सकती है आपकी पोस्टिंग। अब नीचे चलते हैं डिविजनल अकाउंटेंट के बारे में। ये बयालीस सौ ग्रेड पे की जॉब है, बहुत अच्छी जॉब है ये, ठीक है। आपको स्टेट मिलता है, आपको कोई भी एक स्टेट मिल जाएगा, आपको वहीं पे जॉब करना होता है और अच्छा खासा इसमें पावर आपका होता है। और कोई भी स्टेट मिला, स्टेट में भी आपको कोई डिस्ट्रिक्ट मिल जाएगा, वहां पे आपको काम करना डिविजनल अकाउंटेंट का, और वहीं पे आपको परमानेंट पोस्टिंग हो जाएगी, दूसरा चेंज नहीं होगा आपका स्टेट, ठीक है। तो ये आपको ध्यान रखना, आपका रैंक अच्छा आया तो आपको अपना पोस्ट मिल सकता है, रैंक अच्छा नहीं आया तो फिर इधर उधर की दूसरी स्टेट मिल जाएगा और आपको वहीं रहना पड़ेगा। ये स्टैटिकल इन्वेस्टिगेटर ये भी बयालीस सौ का, जूनियर स्टैटिकल इन्वेस्टिगेटर ये भी बयालीस सौ का ग्रेड पे है, लेकिन इसके लिए एक्स्ट्रा क्वालिफिकेशन चाहिए होता है, स्टैटिक्स जिसका पेपर होता है उनको चाहिए होता है। ये भी ऑल इंडिया पोस्टिंग है, कहीं भी आपको पोस्टिंग मिल सकती है। तो ट्रांसफर के लिए इसका, इसमें भी ट्रांसफर है, ट्रांसफर के लिए तैयार रहना। अब चलते हैं, ये मैक्सिमम लोगों को जो दिक्कत आती है फिल करने में, ऑडिटर अट्ठाईस सौ ग्रेड पे, वो सब बयालीस हो गया, अब अट्ठाईस सौ ग्रेड पे चलते हैं। जो ऑडिटर्स हैं, ऑडिटर्स हैं, अकाउंटेंट्स हैं, जूनियर अकाउंटेंट हैं, यहाँ तक जो है पोस्ट, यहाँ तक ये अट्ठाईस सौ ग्रेड पे वाली पोस्ट है। अब मैं बता देता हूँ किसको कहा। ऑडिटर है ऑफ इंडिया, ऑल इंडिया इसकी पोस्टिंग है, ऑल इंडिया पोस्टिंग होगी, आपके रैंक के हिसाब से आपको मिलेगा, मिल सकता है आपको एक, आपको लोकेशन प्रेफरेंस मिलेगा और रैंक के हिसाब से आपको मिल जाएगा। जहां पे मिलेगा आपको वहीं पे स्टेट में आपको रहना है। एजी ऑफिस होता है ना, सारे स्टेट्स में होते हैं, स्टेट के कैपिटल में होता है। उसके बाद डिफेंस वाले में सीजीडीए है, इसमें भी आपको ऑल इंडिया पोस्टिंग आपको मिलेगा। और इसमें जो मिलिट्री होता है ना, मिलिट्री वाले देखते हो वहां पे आपका होता है पोस्टिंग। जितने मिलिट्री कैंटीन देखते होगे, मिलिट्री वाले रहते हैं बहुत जगह पे, वहीं पे आपका इसमें पोस्टिंग होती है। तो ऑल इंडिया पोस्टिंग इसमें है। उसके बाद auditor cabinet secretariat, cabinet secretariat ये तो दिल्ली में है, इसमें दिल्ली पोस्टिंग होगी आपकी। आपको देख लेना है कि कितनी वैकेंसी है, दिल्ली पोस्टिंग है। Auditor accountant national technical research organisation, इसके बारे में मुझे पता नहीं है ज़्यादा अच्छे से तो मैं नहीं बता सकता, लेकिन अट्ठाईस सौ ग्रेड पे की जॉब है ये तो पता है। एक अकाउंटेंट सीएजी में, सीएजी अकाउंटेंट में आपको ऑल इंडिया पोस्टिंग मिलेगी, ऑल इंडिया पोस्टिंग है और इसमें एजी ऑफिस होता है, वहीं पे आप अकाउंटेंट बनोगे, ठीक है, और उसी एजी ऑफिस में आप रहोगे। अब उसके बाद अकाउंटेंट सीजीए में, इसमें मैक्सिमम पोस्टिंग दिल्ली होती है, 90% जो पोस्टिंग होती है आपको दिल्ली में होगी, 90% पोस्टिंग दिल्ली, बाकी इधर उधर ऑफिसेस भी होते हैं रीजनल ऑफिसेस में, उसमें कम चांसेस होता है, लेकिन 90% केसेस में आपको ये। तो 2800 ग्रेड पे वाले में जिसमें आपको दिल्ली चाहिए होगा तो आप ये ऑप्ट कर सकते हो, जिसमें आपको मिलने के बहुत अच्छे चांसेस है। और इसमें एक और फायदा है ना कि इसमें तीन साल के बाद एक आप पेपर के लिए एलिजिबल हो जाते हो, जिससे कि आप अकाउंटेंट से डायरेक्ट डबल ए बन सकते हो, अड़तालीस सौ, अट्ठाईस सौ से डायरेक्ट अड़तालीस सौ तीन साल के बाद। ओके, तो ये फायदा इसमें है।
तो ये वाला लोग अगर 2800 वाला लेना है, दिल्ली में लेना है, तो 2800 वाले में ऑडिटर सबसे पहले इसका तुम ऑप्ट कर सकते हो, दिल्ली में रहना तो। बाकी ये सब है स्टेट वाले में, स्टेट में मिल सकता है। ऑडिटर आपको दिल्ली में भी मिल सकता है, लेकिन उसके लिए रैंक अच्छा होना चाहिए। ये भी आपको दिल्ली में मिल जाएगा, लेकिन आपको रैंक अच्छा होना चाहिए। ये तो दिल्ली में ही पोस्टिंग होती है। और अकाउंट इसके बारे में मुझे नहीं पता है, टेक, नेशनल टेक्निकल रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन मुझे भी लगता है इसका भी दिल्ली में ही होना चाहिए, ठीक है। और ये ऑल इंडिया है और ये इसमें। अब चलते हैं जूनियर अकाउंटेंट, ये भी ऑल इंडिया इसकी पोस्टिंग है, टेलीकम्युनिकेशन वाले में ऑल इंडिया पोस्टिंग है, तो ये भी अट्ठाईस सौ ग्रेड पे की। और डिपार्टमेंट ऑफ पोस्ट में मिनिस्ट्री ऑफ कम्युनिकेशन में ये भी ऑल इंडिया पोस्टिंग है। अब उसके बाद अब आते हैं जो बचे रह गए हैं वो 2400 ग्रेड पे वाले पोस्ट हैं। जितने भी यूडीसी है ना, यूडीसी ये आपको मिलेंगे दिल्ली में, दिल्ली में सारे post, department of water, office of department commissioner, ministry of textile. तो मैक्सिमम जो यूडीसी होंगे वो आपको दिल्ली में इसकी पोस्टिंग मिलेगी, ठीक है। यूडीसी, उसके बाद यूडीसी के बाद आप बनते हो शायद असिस्टेंट, असिस्टेंट, उसके बाद फिर ASO का पोस्ट मिलता है अगर आप मिनिस्ट्री में रहते हो तो, okay. Ministry of housing and urban affairs, Indian meteorological department, तो ये यूडीसी आपको मैंने तो दिल्ली में ही आपको पोस्टिंग मैक्सिमम मिलती है। और ये आपका 2400 ग्रेड पे का जॉब है, ठीक है, 2400 ग्रेड पे का दिल्ली में सारी पोस्टिंग यूडीसी के, तो कोई भी आप भर सकते हो जो अपने हिसाब से देख लो जिसमें आपको भरना है। उसके बाद अब चलते हैं टैक्स असिस्टेंट, सीबीडीटी और सीबीईसी, और ये दोनों का जो पोस्टिंग होता है वो ऑल इंडिया होता है, कहीं पे आपको रैंक के हिसाब से मिलेगा, ठीक है। सीबीडीटी और सीबीईसी में एक डायरेक्ट टैक्सेस का है, एक इनडायरेक्ट टैक्सेस एंड कस्टम का है। इसका जो पोस्टिंग है ऑल इंडिया है। अगर आपका रैंक अच्छा है तो आपको दिल्ली मिल जाएगा, आपका रैंक अच्छा नहीं है तो दूसरे स्टेट में आपको मिलेगा, ठीक है। तो उसके हिसाब से आपको भरना है। ये नीचे में दिया हुआ एक नंबर, अब भरना कैसे है ये देखो, भरना आपको है ना कि आपको जो पोस्ट सबसे ज्यादा प्यारा है उसको पहले नंबर पे, जो सबसे अच्छा डिजायर्ड है। मान लो आपका रैंक आया 2000 रैंक आया, तो आप ये मत सोचना कि 2000 है तो मुझे ASO MEA तो मिलेगा ही नहीं, या फिर असिस्टेंट सेक्शन ऑफिसर तो उसको नहीं भरना, किसी और को भरना, नहीं, आपको ऐसे भरना है कि जो पोस्ट नहीं भी मिलने लायक है लेकिन आपको अच्छा लगता है उसको आपको भरना है। अब मैं बता देता हूँ, जिसका दिल्ली preference है ना, वो लोग दिल्ली में preference है तो वो लोग ASO MEA से स्टार्ट कर सकते हैं। रैंक अच्छा तो ASO MEA हो गया, ASO CSS हो गया, ASO रेलवे हो गया, ऐसे करके भरना स्टार्ट कर देना है, ठीक है। छियालीस सौ, पहले आपको छियालीस सौ ग्रेड पे वाले जॉब भरना है, फोर्टी सिक्स हंड्रेड वाले, और जो जिसमें preference है। उसके बाद फिर आपको, उसके बाद फिर बयालीस सौ वाले ग्रेड पे वाले भरना, फिर उसके बाद आप अट्ठाईस सौ ग्रेड पे वाले भरना, फिर उसके बाद चौबीस सौ ग्रेड पे वाले भरना। ऐसा मत करना कि पहले चौबीस सौ भर दिए, चौबीस सौ ग्रेड पे आपको वही उसी को भरना है या फिर अट्ठाईस सौ पहले, जिसको आपको चाहिए कि नहीं मुझे ये पर्टिकुलर लोकेशन में चाहिए।
मान लो किसी का रैंक अच्छा आया लेकिन उसको अपना झारखंड स्टेट या फिर बिहार में चाहिए, बिहार में पता है कि आपके पास सीट है, ऑडिटर का सीट है आपको, या फिर ये पता है कि एजी ऑफिस में अकाउंटेंट का पोस्ट है एजी ऑफिस में बिहार में, और आपके रैंक के हिसाब से आपको मिल जाएगा, तो आप डी फोर्टी पहला भर सकते हो, पहले में डी फोर्टी। क्यों? क्योंकि आपको बिहार ही चाहिए, आपको स्टेट चाहिए, आपको पैसा नहीं मैटर करता है, आपको मैटर करता है कि आपको होम स्टेट। तो आपको जो लगे, जो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है वो आपको पहले नंबर पे भरना है, ठीक है। तो आपको इस तरह से भरना है और बहुत ध्यान से भरना है ये preference. और जब भी preference भरोगे तो दो तीन बार अच्छे से देख लेना, सबका जॉब प्रोफाइल के बारे में जान लेना है कि कौन कहाँ मिल सकता है, किसकी कितनी वैकेंसी है, मुझे क्या मिल सकता है, उसके हिसाब से आराम से भरना है। पर फिर भी मैंने आपका एक ओवरऑल आइडिया बता दिया। अब बहुत लोग मेरे से क्वेश्चन पूछते हैं कि सर असिस्टेंट ऑडिट ऑफिसर भी मिल सकता है और मुझे ASO, CSS, ASO ये सब भी मिल सकता है, कौन सा ले? तो मैं बोलूँगा नहीं कि इससे बेटर है कि आपको लोग अगर दिल्ली में रहना तो असिस्टेंट सेक्शन ऑफिसर ले लो, ASO में, रेलवे में, एमईए में, क्योंकि ये अड़तालीस सौ है, पैसा ज़्यादा मिलेगा लेकिन इसमें वर्कलोड भी अच्छा खासा होता है। और आपको ऐसा एक स्टेट मिल गया तो आपको वहीं पे रहना है, प्लस साथ में आपको ऑडिट पे जाना होता है। बीस दिन आप घर से मतलब ऑफिस से बाहर, घर से बाहर ही रहोगे, ऑडिट करते रहोगे इधर उधर दस से पंद्रह दिन। तो थोड़ा सा वर्क लाइफ बैलेंस इसमें अच्छा नहीं होता असिस्टेंट ऑडिट ऑफिसर में। साथ में असिस्टेंट ऑडिटर ऑफिसर बन जाते हो, एक एग्जाम आपको क्वालिफाई करना पड़ता है, तभी आप इस पोस्ट पे बने रहोगे, नहीं तो अगर आपने फेल हो गए, दो तीन बार फेल हो गए, तो आपको फिर ऑडिटर के पोस्ट पे डिमोट कर दिया जाता है। तो ये बात याद रखना ये दोनों पोस्ट में। तो जिसको अगर छियालीस सौ मिल सकता है और ये वाला पोस्ट भी मिल सकता है तो आपको छियालीस सौ वाला ऑप्ट करना है दिल्ली में ASO, C S S, ASO में। लेकिन अगर आपको नहीं मिल रहा है ये सब पोस्ट, आपको लग रहा है बयालीस सौ या अट्ठाईस सौ मिलेगा, तब आपको ये वाला ऑप्ट करना है। और छियालीस सौ और अड़तालीस सौ में मैं छियालीस सौ को preference दूंगा, ओके। लेकिन आपको रैंक बहुत अच्छा है, आपको डिजायर्ड अपना सिटी मिल जाएगा आपको, या फिर आपको अपना लोकेशन मिल जाएगा, तब आप असिस्टेंट ऑडिट ऑफिसर ज्वाइन कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं। पर बहुत ध्यान से इसको भरना है आराम से। I hope कि आपको एक ओवरऑल आइडिया हो गया कि कहाँ कहाँ कौन कौन सा आता है, उसके हिसाब से भरना है, ठीक है। लेकिन फिर भी आपके मन में कोई डाउट हो तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ लेना, मैं बता दूंगा क्या क्या चीज़ें हैं। ध्यान से इसको देख लो, सभी चीज़ों के बारे में मैंने बता दिया है और उसके हिसाब से आपको भरना है। और इसका दो तीन कॉपी जब भी आप जाओगे 2021 वालों, तो दो तीन कॉपी इसका कर लेना, दो तीन कॉपी में अपना अच्छे से भर करके अलग अलग पोस्ट बना लेना, सिग्नेचर करके ले जाना सब चीज़ें। वहां पे मत भरना, एग्जाम सेंटर पे मत भरना, पहले ही घर पे अच्छे से भर लेना, सब लोगों से पूछ लेना, उसके बाद वहां पे जाना, ठीक है।
आई होप आपको आइडिया हो गया होगा इससे, बाकी लोगों को भी। तो thank you so much for watching this video. यार तुम लोग टेलीग्राम भी ज्वाइन कर लो मेरा, क्योंकि मेरा टेलीग्राम चैनल पता नहीं ब्लॉक हो गया था, फिर से टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करवाया, उसका नाम 1000 Achiever है। लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डेल, डाल देता हूँ। और साथ में इस चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब कर दो, शेयर कर दो, मेरे को सपोर्ट करो थोड़ा, ठीक है, ताकि मैं भी मोटिवेटेड रहूँ और आपके लिए ऐसे वीडियोस लाता रहूँ। और कोई भी दिक्कत हो तो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हो। चलो thank you so much for watching this video. काफ़ी लंबा वीडियो हो गया, बट मुझे लगता है कि वर्थ इट था और काफ़ी आपको इन्फॉर्मेशन इस वीडियो से मिला भी होगा आपको। ओके, ठीक है, चलो ठीक है, बाय बाय।